नमस्कार हिंदुस्तान। दोस्तों, इंटरनेशनल बिजनेस यानी एक्सपोर्ट के बिजनेस में सबसे ज्यादा जरूरत होती है buyer की, और buyer के दो ही तरीके होते हैं, या तो आप buyer तक पहुंचो या buyer को खुद तक पहुंचने में उसकी मदद करो। अब आप buyer तक पहुंचने के बहुत सारे तरीके होते हैं, आपको बताए जाते हैं, जिनमें आप buyer डाटा ले सकते हो, आप पोर्ट डाटा ले सकते हो, आप बी टू बी सर्च करते हो, आप embassy data, X Y Z, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। उनमें से होती है एक ऑनलाइन अवेलेबिलिटी। अब जब हम बात करते हैं ऑनलाइन अवेलेबिलिटी की, तब आता है हमारे सामने गूगल। और आप लोगों को पता होगा कि जब हम खुद भी कुछ सर्च करते हैं गूगल पर, तो जो वेबसाइट गूगल के फर्स्ट पेज पे आती है उसे हम ऑथेंटिकेटेड मानते हैं, उसे हम ऐसा मानते हैं कि ये वेबसाइट जेन्युइन होगी और इसको जो चला रहा है, जो बिजनेस इस पे कर रहे हैं, वो लोग जेन्युइन होंगे। ये बाय डिफॉल्ट समझा जाता है और इसे कहा जाता है एसईओ यानी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। जब हम सर्च इंजन की बात करते हैं दोस्तों, तो दुनिया के अंदर जितने भी सर्च इंजन हैं उनमें सबसे ज्यादा, सबसे यूज होने वाला सर्च इंजन है गूगल। यानी पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा सर्च इंजन यूज होता है गूगल का। और आज मैं आपको वही ट्रिक्स बताने वाला हूं, वही सिस्टम बताने वाला हूं, गूगल का एल्गोरिथम समझाने वाला हूं, ताकि आपके बिजनेस के लिए आपके buyer आप तक पहुंचे, आपको buyer सर्च करने ना जाना पड़े, उल्टा buyer आपको सर्च करते हुए आपके पास में आए। क्योंकि जब buyer आपके पास में आएगा तो वो एक जेन्युइन लेवल का buyer होगा जिसे उस प्रोडक्ट की नीड होगी। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे एसईओ, वेबसाइट, buyer और बहुत सारी चीजें। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। टेक्नोलॉजी को समझिए, एल्गोरिथम को समझिए, गूगल को समझिए, ताकि आप इनको समझ के अपने बिजनेस को समझ सकें और आगे बढ़ा सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार हिंदुस्तान, मैं Chetan Kumar Verma, international biz consultant, Exim business advisor YouTube channel पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एसईओ यानी search engine optimization. Search engine optimization का मतलब होता है कि आपके जो वेबसाइट हैं उसमें कुछ इस तरीके के टैग्स और कीवर्ड यूज किए जाएं ताकि वो वेबसाइट गूगल के फर्स्ट पेज पे आ सके। गूगल पे फर्स्ट पेज पे आने का मतलब बिजनेस जनरेट होना नहीं है। गूगल के फर्स्ट पेज पे आने का मतलब है एक ब्रांड वैल्यू क्रिएट होना। गूगल के फर्स्ट पेज पे आने का मतलब है buyer के मन में एक अश्योरेंस पैदा होना। गूगल के फर्स्ट पेज पे आने का मतलब है अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट, क्योंकि गूगल के फर्स्ट पेज पे ऐसे ही कोई वेबसाइट नहीं आती है। अगर आप verified spices exporter from India search करते हो तो आप यहां पे देख सकते हो कितने रिजल्ट हैं।
इस सिंगल कीवर्ड पे forty two lakh thirty thousand और उसमें से जो फर्स्ट कीवर्ड फर्स्ट पेज पे फर्स्ट आया है वो है सीवाई इम्पैक्ट्स डॉट कॉम, जो हमारी बनाई हुई वेबसाइट है। इसके अलावा द एस के ओवरसीज, क्वालकॉन्ट एग्जिम, ये सब हमारी बनाई हुई वेबसाइट है। ट्रेड क्रॉप, ये एसईओ का पार्ट होता है। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन का काम होता है कि जो यूजर को चाहिए, जो इंफॉर्मेशन उसको चाहिए, वो उसे सर्च करके दे, वो इंफॉर्मेशन उसके सामने रखें। अब अगर आपने एक वेबसाइट बनाई जिसपे 4 से 5 पेज आपने अपनी बेसिक इंफॉर्मेशन या एक्स वाई जेड जो भी आपने डाल के लगा दी और वो गूगल पे आ ही नहीं रही है, तो आप सोचिए अगर गूगल पे ही वेबसाइट नहीं आ रही है तो आपका buyer आप तक कैसे आएगा? आपको ये सोचने की जरूरत है, आपको ये वर्कआउट करने की जरूरत है दोस्तों, क्योंकि गूगल के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट होता है वेबसाइटों का आना। जब कीवर्ड चेंज हो जाते हैं, वेरीफाइड स्पाइसेस एक्सपोर्टर, अब आप देख सकते हो ये तीनों वेबसाइट लाइन से हैं और नीचे भी आप देखोगे तो अलग-अलग वेबसाइट ये सारे कीवर्ड और टैग का है। वेरीफाइड जैगरी एक्सपोर्टर में आप देखोगे तो आपको P S jaggery dot com दिख जाएगी। वेरीफाइड पीनट्स एक्सपोर्टर में आप देखोगे तो एक्सपोर्ट व्यापार डॉट कॉम दिख जाएगी। वेरीफाइड पल्सेस एक्सपोर्टर में आपको स्ट्राइव इम्पैक्ट्स एंड सीवाई इम्पैक्ट्स दिखेगी। वेरीफाइड टर्मरिक के अंदर आपको ट्रेड कॉर्प दिखेगी। वेरीफाइड इंडियन एक्सपोर्टर में हमारी खुद की ब्लॉगिंग वेबसाइट है export import document dot com, वो दिख जाएगी। वेरीफाइड कारपेट रग्स एक्सपोर्टर के अंदर आपको hands and craft dot com website dot in website दिख जाएगी। आप इस सारे सिस्टम को समझने की कोशिश कीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसको अगर आप जो एसईओ है अगर आप इसे बाहर करवाने जाते हो तो आपसे 3 से 6 महीने का समय लिया जाता है और 25 से 30 हजार रुपए इसका चार्ज किया जाता है। हम लोग जो भी वेबसाइट बनाते हैं उसमें एक कीवर्ड के ऊपर उस वेबसाइट का एसईओ फ्री ऑफ कॉस्ट यानी एज एन बोनस हम लोग करते हैं। और मैं यहाँ पे एज एन प्रमोशन आप लोगों को नहीं बोल रहा हूँ ये चीज़, लेकिन आप लोग जो पैसा खर्च कर रहे हो अपनी वेबसाइटों के ऊपर, अगर वो वेबसाइटें रैंक ही नहीं कर रही हैं तो उन वेबसाइटों को बनवा के क्या फायदा है। इसके लिए मैंने कुछ और तरीके आपको बताए थे। आपको सोशल मीडिया का यूज करना चाहिए, अपनी वेबसाइट्स की लिंक को आपको वहां पे कंटिन्यू शेयर करना चाहिए, लोगों को एजुकेट करना चाहिए ताकि लोग आपकी वेबसाइट पर आएं। जितना क्राउड, जितना ट्रैफिक आपकी वेबसाइट पे आएगा उतना आपके पास में इंक्वायरीज और लीड जनरेट होंगी, और जितनी आपके पास में इंक्वायरीज और लीड जनरेट होंगी उतना आपका कन्वर्जन रेशियो बढ़ेगा।
एसईओ वो पावरफुल चीज है जो आपकी वेबसाइट को ऑथेंटिकेटेड बना देता है। और ये जितनी भी वेबसाइट है मैंने दिखाई है, बहुत सारी सैकड़ों वेबसाइट है, बहुत सारे टैग्स हैं जिनके ऊपर हम लोग काम करते हैं दोस्तों। और हम हमारी जो आईटी की टीम है वो सिर्फ और सिर्फ इंटरनेशनल बिजनेस के अकॉर्डिंग ही हम लोग वर्कआउट करते हैं, क्योंकि एक वेबसाइट के अंदर बहुत सारी चीजें जरूरत होती है। इंटरनेशनल लेवल की वेबसाइट में डेडिकेटेड आईपी लगती है, डेडिकेटेड होस्टिंग होनी चाहिए, एसएसएल होना चाहिए, live chat, WhatsApp chat, multi language, वहां पे प्रोडक्ट एनिमेशन होना चाहिए, लिस्टिंग होनी चाहिए, कैटेगरीज होनी चाहिए, प्रोडक्ट की प्रॉपर इमेजेस होनी चाहिए, उनका रिजोल्यूशन होता है। आपका जो कंटेंट कंटेंट जो भी आप बोलो, जो आप वेबसाइट पे इंसर्ट करते हो, चाहे वो प्रोडक्ट का हो चाहे पेजेस पे हो, वो प्लेगरिज्म के बाहर होना चाहिए। गूगल का एल्गोरिथम कॉपीड जो कंटेंट होता है उसको पूरा ब्लैकलिस्ट में डाल देता है, वो वेबसाइट कभी ऊपर नहीं आ सकती है। तो ऐसे बहुत सारे टैग्स, बहुत सारे स्टेप्स होते हैं जो आपकी वेबसाइट को नंबर वन बनाते हैं, जो आपकी वेबसाइट को गूगल के फर्स्ट पेज पे लाते हैं। जब आप ये सारे पैरामीटर्स कवर करते हो तब जाके आपकी वेबसाइट एसईओ ऑप्टिमाइज्ड होती है और उसके बाद में वो गूगल के फर्स्ट पेज पे आती है। And we are the expert in this term. एक कीवर्ड पे जो भी वेबसाइट हमारे पास में बनती है उसको हम गूगल के फर्स्ट पेज पे लेके आते हैं। उस कीवर्ड के ऊपर वहां पे गूगल के फर्स्ट पेज पे ही वो वेबसाइट आपकी रैंक करती है। तो अगर आपके पास में वेबसाइट है तो आप भी अपने डेवलपर से बात कीजिए, उनको बताइए कि मुझे इसका एसईओ पार्ट किस तरीके से है, एसईओ करना है। अगर आपको एसईओ के रिगार्डिंग कुछ नहीं समझ में आया है, अगर अभी भी कंफ्यूजन है, तो ऑन स्क्रीन आप नंबर देख रहे होंगे, उन नंबर्स पर आप क्लिक कर सकते हो दोस्तों, उन नंबर्स पे बात कीजिए। हमारी एक्सपर्ट टीम जो है वो इसके रिगार्डिंग आपको और ज़्यादा बताएगी, क्योंकि बहुत सारी वेबसाइटें एसईओ ऑप्टिमाइज्ड होती ही नहीं है, उनमें चाहकर भी कोई एसईओ नहीं होता है। और लोग जो पूछते हैं कि वेबसाइट दस हजार रुपए से शुरू होती है, फिर उनमें प्राइसिंग क्यों बढ़ती है, ये सारी चीजें, ये सारे जो टूल्स होते हैं दोस्तों, यही उस वेबसाइट की प्राइस को इंक्रीज करते हैं। क्योंकि अगर रिजल्ट ही नहीं आ रहा है किसी चीज का, अगर आपकी वेबसाइट बनने के बाद में ट्रैफिक ही नहीं लेके आ पा रही है, अगर आपकी वेबसाइट के ऊपर बनने के बाद में वो गूगल पे ही नहीं आ पा रही है, तो इसका मतलब वो वेबसाइट गूगल ऑप्टिमाइज्ड नहीं है, वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग नहीं है। तो आप लोगों को इसके ऊपर सबसे ज्यादा काम करना चाहिए, क्योंकि how to search buyer ये पुराना मेथड हो चुका है, how to attract buyer ये नया मेथड है। और जितना आप अपने buyer को अट्रैक्ट करोगे, जितना आप अपने buyer को अपने बिजनेस सेटअप पे लाने की कोशिश करोगे, उतना ही आपके पास में buyer की रिक्वायरमेंट इंक्रीज होने के चांसेस होंगे। आपकी जो इंक्वायरीज लीड कन्वर्जन होगा उसके इंक्रीज होने के चांसेस होंगे, आपके ऑर्डर कंफर्मेशन के चांसेस होंगे। क्योंकि जब तक buyer अश्योर्ड नहीं होगा, जब तक उसको आप पे भरोसा ही नहीं होगा, तब तक वो आपके साथ में व्यापार करने में ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं होगा। जिन लोगों को भी वेबसाइट बनवानी हो या एसईओ डिजिटल मार्केटिंग करवानी हो या उसके रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो ऑन स्क्रीन आपको एक्सपर्ट्स के नंबर दिख रहे हैं, कॉल कीजिए, पूछिए कैसे आप अपनी वेबसाइट को इंटरनेशनल बिजनेस के लिए ऑप्टिमाइज करवा सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक नए टॉपिक के साथ में, और इसी के रिगार्डिंग export Guruji dot com website को भी आप विजिट कर सकते हो दोस्तों। यहां पे एक्सपोर्ट इंपोर्ट का इंडिया का सबसे बढ़िया powerful online video module diploma in export import business training available है। एक्सेस करिए, खुद के नॉलेज को ग्रो करिए और अपने बिजनेस को इंटरनेशनल मार्केट तक लेके जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। जय हिंद, जय भारत।